नमस्कार, आज हम 27 november 2020 के current affairs डिस्कस करेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। पीडीएफ आप टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? और इसका सही आंसर है option C, Greg Barclay. New Zealand cricket के ग्रेग बार्कले, जो कि अब आईसीसी के नए चेयरमैन के रूप में नियुक्त किए गए हैं, वो भारत के शशांक मनोहर की जगह लेंगे। सीईओ जो है आईसीसी के वह मानुष साहनी है और हेडक्वार्टर जो है आईसीसी का वह दुबई, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में है। अगला क्वेश्चन है, इन्वेस्ट इंडिया और निम्नलिखित में से किस संगठन ने भारत के लिए sustainable development goal investor map launch किया है? और इसका सही आंसर है option B, United Nation Development Programme. United Nation Development Programme UNDP और इन्वेस्ट इंडिया ने भारत के लिए sustainable development goal investor map launch किया है। इन्वेस्टर मैप में सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में सक्षम 6 महत्वपूर्ण क्षेत्रों में निवेश के अवसर वाले 18 सेक्टर्स को दिखाया गया है। ये जो सेक्टर्स होंगे वह भारत को सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल की दिशा में ले जाने में मदद करेंगे। मतलब जो भी हमारे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल हैं उन्हें पूरा करने में यह मैप मदद करेगा। जो 6 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो सेक्टर्स हैं वह education, health care, agriculture and allied activities, financial services, renewable energy and alternative and sustainable environment है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में फगवाड़ा मेगा फूड पार्क का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? और इसका सही आंसर है फगवाड़ा मेगा फूड पार्क का उद्घाटन ऑप्शन बी पंजाब में किया गया है। फगवाड़ा के गांव रावलपिंडी में बने मेगा फूड पार्क का वर्चुअल उद्घाटन किया गया है। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में केंद्र सरकार किसानों की भलाई के लिए लगातार काम कर रही है। कृषि उपजों की एमएसपी जो होता है मिनिमम सपोर्ट प्राइस को बढ़ाया गया है। 10,000 नए फूड प्रोसेसिंग ऑर्गेनाइजेशन बनाने की स्कीम सरकार लाई है। किसानों को ब्याज सब्सिडी दी जा रही है। छोटे किसानों को भी लाभ पहुंचाने पर पूरा ध्यान दिया जा रहा है। अभी तक टोटल 37 फूड पार्क को केंद्र सरकार द्वारा मंजूरी दे दी गई है, जिनमें से 20 जो है वह ईस्ट में प्रारंभ हो चुके हैं, मतलब पूरब में। फूड पार्क का उद्देश्य जो है किसानों की जो प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज़ व जितने भी रिटेल सेलर्स हैं उनको एक साथ लाना, ताकि जो एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स को एक तंत्र के माध्यम से जोड़ा जा सके, मतलब एक ही लाइन में सारी चीज़ें हों। इन फूड पार्कों का उद्देश्य जितने भी फूड प्रोडक्ट्स या फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज़ को 6 से 20% तक बढ़ाना है, ठीक है। और तथा फूड प्रोडक्ट इंडस्ट्रीज़ में भारत की हिस्सेदारी को भी बढ़ाकर 1.5 से 3% तक करना है।
अगर हम कुछ स्टैटिक इन्फॉर्मेशन की बात करें तो यहाँ पे जो Beas conservation reserve, Harike wetland, Kanji wetland, Keshopeer Miani community reserve है, रोपर वेटलैंड और नांगल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। ठीक है, गवर्नर यहाँ के वीपी सिंह बदनौर हैं और चीफ मिनिस्टर अमरिंदर सिंह हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस संगठन ने पहली बार वरुणास्त्र को हरी झंडी देकर उसे भारतीय नौसेना को सौंपा है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन बी DRDO ने। ठीक है, हरी झंडी दिखा दी है first Varunastra heavy weight torpedo, ठीक है, जिसे डिलीवर किया गया है इंडियन नेवी को। भारत डायनामिक्स लिमिटेड ने बताया है कि हैवी वेट टॉर्पीडो वरुणास्त्र की पहली यूनिट को भारतीय नौसेना में शामिल किया जा रहा है। DRDO के सचिव जो है GS Reddy ने आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम में एक समारोह में इसे हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। वरुणास्त्र नामक यह पनडुब्बी रोधी टॉर्पीडो GPS की मदद से, ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम की मदद से अपने लक्ष्य को भेद सकता है, मतलब मार सकता है। यह अपने साथ 250 किलो तक का वॉरहेड ले जा सकता है, मतलब इसकी इतनी कैपेबिलिटी है। यह पूरी तरीके से इंडिजीनियस है, स्वदेश ही है, मतलब अपने ही देश में निर्मित है। यह 74 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से हमला करता है। भारतीय जो नौसेना है उसने 1187 करोड़ रुपए में 63 वरुणास्त्र का ऑर्डर दिया है। इसमें जहाज और सबमरीन दोनों से फायर होने वाले टॉर्पीडो शामिल हैं। अब तक भारतीय नौसेना विदेश से खरीदे गए टॉर्पीडो का ही इस्तेमाल कर रही थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने डिजिटल ऑनलाइन मानव संसाधन प्रबंधन प्रणाली HRMS शुरू किया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, इंडियन रेलवे ने लॉन्च किया है digital online human resource management system, जिसे शॉर्ट में बोला जाता है HRMS। Indian railway के द्वारा लॉन्च किया गया यह एक पहल है डिजिटल की तरफ। ठीक है, online human resource management system, इससे क्या होगा, जो रेलवे सिस्टम की एफिशिएंसी और प्रोडक्टिविटी इम्प्रूव होगी। यह रेलवे का जो भी काम होता है उसमें अकाउंटेबिलिटी और ट्रांसपेरेंसी भी बढ़ाएगा। यह प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का जो विज़न है डिजिटल सोसाइटी को बनाने में मदद करेगा। HRMS human resource management system में टेक्नोलॉजीज़ का भी काफ़ी हद तक यूज़ किया जाएगा और न्यू टेक्नोलॉजीज़ को भी बढ़ावा दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की श्वेत क्रांति के जनक के रूप में, भारत में श्वेत क्रांति के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, वर्गीस कुरियन को।
सॉरी 26 november को नेशनल मिल्क डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। यह दिन जो है वह 2014 से मनाया जा रहा है। Father of India's white revolution doctor Verghese Kurien के जन्मदिन के रूप में यह दिन याद किया जाता है। इसी के साथ अगर हम वर्ल्ड मिल्क डे की बात करें तो वह 1 जून को सेलिब्रेट किया जाता है, जबकि नेशनल मिल्क डे 26 november को सेलिब्रेट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और किस देश ने पर्यावरण संरक्षण और जैव विविधता संरक्षण के क्षेत्र में सहयोग के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? और इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, फिनलैंड। ठीक है, धरती पर बढ़ते प्रदूषण और क्लाइमेट चेंज से दुनिया भर में आपदाओं की घटनाएं बढ़ती जा रही हैं, मतलब बहुत ही ज़्यादा इवेंट्स जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं प्रदूषण की, पॉल्यूशन की वजह से। भारत में मोदी सरकार ने शुरू से ही वर्ल्ड के सामने क्लाइमेट चेंज का मुद्दा उठाया है और वो कई बार दुनिया को प्रकृति के बारे में अपनी जिम्मेदारी का एहसास दिला चुके हैं। और इसी क्रम में भारत और फिनलैंड दोनों ने एक MOU sign किया है, जिससे दोनों जो कंट्रीज़ हैं वह आपस में मिलकर काम करेंगे एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन और बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन के फील्ड में, ताकि एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करना और बायोडाइवर्सिटी को बचा के रखना है। इसलिए दोनों कंट्रीज़ मिलकर MOU sign कर चुके हैं। ठीक है, अगर हम लोकेशन की बात करें फिनलैंड, तो आप ये मैप में देख सकते हैं, ये फिनलैंड है। ठीक है, फिनलैंड के बारे में कुछ और इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं। Gulf of Bothnia, Gulf of Bothnia जो है वह फिनलैंड और स्वीडन के बीच में है, जबकि अगर हम गल्फ ऑफ फिनलैंड की बात करें तो यह एस्टोनिया और फिनलैंड के बीच में है। ठीक है, और यहाँ पे आप देख सकते हैं बाल्टिक सी। ठीक है, और अगर हम फिनलैंड की जो कैपिटल है, फिनलैंड की कैपिटल जो है वह हेलसिंकी है। ठीक है, फिनलैंड की राजधानी हेलसिंकी, और यहाँ पर एक्चुअली लंबरिंग और पेपर इंडस्ट्री का काफ़ी ज़्यादा, मतलब इंडस्ट्रीज़ काफ़ी ज़्यादा हैं, क्योंकि यहाँ पे शंकु जो पेड़ होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा पेड़ हैं। ठीक है, तो इसकी वजह से यहाँ पर लकड़ी चिराई जिसे हम बोलते हैं लंबरिंग और कागज़ उद्योग, पेपर इंडस्ट्रीज़ और जलयान उद्योग के लिए यह एरिया काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और अगर हम हेलसिंकी की बात करें तो इसे नॉर्थ का वाइट सिटी के रूप में भी जाना जाता है। करेंसी जो है फिनलैंड की वह यूरो है। पीएम यहाँ की सना मारिन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, India post payment bank IPPB ने किस बीमा कंपनी के साथ प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना शुरू करने के लिए साझेदारी की है? मतलब क्वेश्चन ये है कि इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक ने किस इनमें से, ठीक है, किस इंश्योरेंस कंपनी के साथ मिलकर पार्टनरशिप की है कि दोनों मिलकर लॉन्च करेंगे प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना। और इसका सही आंसर है option D, PNB MetLife India insurance. ठीक है, अब ये जो है वो दोनों जो इंश्योरेंस कंपनी है, actually Indian post payment bank और PNB MetLife India insurance दोनों मिलकर पार्टनरशिप करेंगी और प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना को लॉन्च कर रही हैं। अगर हम इसके बारे में जानें तो प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना एक टर्म इंश्योरेंस प्लान है। इसमें निवेश के बाद अगर व्यक्ति की मौत हो जाती है तो उसके परिवार को 2 लाख रुपए मिलते हैं। टर्म प्लान लेने के लिए जो मिनिमम एज होती है वो 18 साल होती है और मैक्सिमम एज 50 साल है, जबकि इसमें जो मैच्योरिटी पीरियड जो है वह 55 साल है। इसमें हर साल प्रीमियम देना पड़ता है 330 रुपये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान दिवस किस दिन मनाया जाता है? किस दिन कॉन्स्टिट्यूशन डे ऑब्जर्व किया जाता है? इसका सही आंसर है 26 नवंबर को कॉन्स्टिट्यूशन डे के रूप में ऑब्जर्व किया जाता है। ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन डे या फिर इसे संविधान दिवस के रूप में भी जाना जाता है। ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन डे जिसे 26 नवंबर को मार्क किया जाता है। ठीक है, और इसलिए किया जाता है क्योंकि 26 नवंबर 1949 को, ठीक है, हमने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को अडॉप्ट किया था, जबकि यह इफेक्ट में आया था 26 जनवरी 1950 को। 26 नवंबर, ठीक है, और यह जो दिन है कॉन्स्टिट्यूशन डे वह 2015 से सेलिब्रेट किया जा रहा है। 2015 में 125वीं बर्थ एनिवर्सरी थी डॉक्टर BR Ambedkar की, जिन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन को ड्राफ्ट करने में एक महत्वपूर्ण रोल निभाया था। ठीक है, और इससे पहले इस दिन को एक नेशनल लॉ डे के रूप में जाना जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में डिएगो माराडोना का निधन हो गया, वह कौन थे? तो ये जो डिएगो माराडोना जो थे वह फुटबॉलर थे, काफ़ी फेमस फुटबॉलर थे। यह अर्जेंटीना के फुटबॉलर थे, ठीक है, जिनका हाल ही में निधन हो गया। कल हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था, हाल ही में कक्षल द्वीप समाचारों में है, यह निम्नलिखित द्वीपों में से किसका एक हिस्सा है? और इसका सही आंसर है निकोबार आइलैंड, ऑप्शन बी। ये गलत है, इसका आंसर है 2023। ठीक है, इंडिया जो है वह G20 की जो प्रेसिडेंसी मिली है उसे 2023 के लिए मिली है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी गलत है क्योंकि इसका सही आंसर है उत्तराखंड। नेक्स्ट भी गलत है क्योंकि जो माउंट विसोबियस वॉल्केनो जो है वह इटली में स्थित है। मैंने आपको बताया भी था, एक कोस्टल सिटी है नेपल्स, उसके पास में यह स्थित है और यह मेन एरिया लैंड में इटली के यह मेनलैंड में स्थित है माउंट वेसुवियस, जो कि एक एक्टिव वॉल्केनो है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी हम ऐप जो ये भी गलत है क्योंकि इसका सही आंसर है आंध्र प्रदेश। ठीक है, यह वुमेन्स और चाइल्ड के लिए एक इमरजेंसी पैनिक बटन की सुविधा प्रोवाइड करेगा अभयम ऐप। आप सभी के लिए क्वेश्चन है, किस टाइगर रिजर्व ने बाघों की आबादी को दोगुना करने के लिए T×2 अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार जीता है? आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिए। इसी के साथ आप सभी के लिए 26 नवंबर के रिवीजन क्वेश्चन, क्या मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने लॉन्च किया है नेशनल पोर्टल ट्रांसजेंडर पर्सन और इनॉग्रेट किया है गरिमा गृह? नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेक्रेड गेम्स ने जीता है best drama series award international Emmy award 2020 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तराखंड ने लॉन्च किया हिम सुरक्षा अभियान ताकि जो पीपल्स हैं उन्हें सैनिटाइज किया जा सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सहकार प्रज्ञा क्या यह वुमेन की सेफ्टी से रिलेटेड है मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में? आप इनके आंसर ट्रू एंड फॉल्स की फॉर्म में दीजिए। इसी के साथ आज का करंट अफेयर यहीं समाप्त होता है। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.